अब हम लोग बात करने वाले हैं इस बारे में कि कैसे हम लोग HTML की कोड्स को लिखना स्टार्ट कर सकते हैं, मतलब कैसे हम लोग हमारे बेसिक वेब पेजेस को बिल्ड कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर आपको कहीं लिखने पड़ेंगे वो वेब पेजेस, राइट। तो आप लोग कोई भी टेक्स्ट एडिटर यूज कर सकते हो, जैसे अगर आप लोग विंडोज पे हो तो आप लोग नोटपैड यूज कर सकते हो, या फिर अगर मैक पे हो तो आप लोग टेक्स्ट एडिट का यूज कर सकते हो, या विम का यूज कर सकते हो अगर आप लोग लिनक्स पे हो तो, राइट। यहाँ पर आप लोग अपने कंप्यूटर में जो टेक्स्ट एडिटर्स है उनका भी यूज कर सकते हो, या यहाँ पर मैं आपको एक और चीज बताने वाला हूं कि हम लोग यूज करेंगे समथिंग कॉल्ड आईडीई का। आईडीई मतलब इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। उसके फायदे मैं आपको बताऊंगा, जैसे समझाते जाऊंगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि मैं यूज कर रहा हूं इसलिए जरूरी नहीं कि आप भी यूज करो ये चीज, ठीक है। आप लोग आपके नॉर्मल जो टेक्स्ट एडिटर्स होते हैं उसमें भी आप लोग ये कोड लिख सकते हो। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्यों मैं आईडीई यूज कर रहा हूं, और बहुत सारी आईडीज है मार्केट में, आप लोग देख लोगे तो, मतलब जैसे आप लोग गूगल में जाओगे सर्च करोगे आईडीज फॉर वेब डेवलपमेंट या ऐसा ही कुछ, तो आप लोगों को बहुत सारी आईडीज मिल जाएगी, और वो बहुत सारी आईडीज जो है बहुत यूजफुल भी है, राइट। बहुत सारी आईडीज जैसे visual studio code हो गया, एटम हो गया, या नोटपैड प्लस प्लस हो गया, राइट। काफी सारी आईडीज आपको अवेलेबल है to write web pages, right. मतलब आप आपका HTML का कोड वहां पर लिख सकते हो, राइट। और आईडीज का जो है बहुत सारा फायदा ऐसा है कि आपका कोड जो ऑटो कंप्लीट हो जाता है, और मतलब आपको कलर्ड मिलता है, जो टेक्स्ट होता है वो कलर्ड होता है, तो आप लोग इजीली उसको डिफरेंशिएट कर सकते हो। मतलब आपका टैग डिफरेंट कलर का होगा, आपकी टेक्स्ट डिफरेंट कलर की होगी, तो आप लोग आसानी से जो है डिफरेंशिएट कर पाओगे, कोड को आसानी से रीड कर पाओगे, राइट। मैं जो आईडी यूज करने वाला हूं वो है visual studio code, right. It was developed by Microsoft और ये ओपन सोर्स आईडी है जो आप लोग भी यूज कर सकते हो। मैं ये आईडी यूज कर रहा हूं इसलिए इसका मतलब ये नहीं कि आप लोगों ने भी यही आईडी यूज करनी चाहिए। वेल, uh, सब आईडीज के अपने अपने फायदे और आप लोग कोई भी आईडी यूज कर सकते हैं। You are free to use any of the IDs available, right. लेकिन आप लोग अगर मुझे फॉलो करना चाहते हो, इस पूरे कोर्स को बड़े अच्छे से मतलब हंड्रेड परसेंट फॉलो करना चाहते हो, तो आप लोग ये आईडी इंस्टॉल कर सकते हो। तो अभी मैं लेके चलता हूँ आपको ब्राउजर पर और हम लोग स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि कैसे हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं हमारे visual studio code को। तो मैं आ चुका हूं अपने ब्राउजर पर। मैं यूज कर रहा हूं गूगल क्रोम ब्राउजर। आप लोग फिर से अपनी पसंद का कोई भी ब्राउजर यूज कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर सबसे पहले जो काम करने वाले हैं वो है डाउनलोड आईडीई, राइट। तो हम लोग यहाँ पर जो आईडीई डाउनलोड करने वाले हैं वो है visual studio code. ये आईडीई जो है माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप की है एंड फ्री टू यूज है। मैं फिर से आपको बोल रहा हूं कि आप लोग अपनी पसंद की कोई भी आईडीई यूज कर सकते हो, या फिर आप लोग मतलब अपनी कंप्यूटर में जो टेक्स्ट एडिटर्स आते हैं जैसे नोटपैड, टेक्स्ट एडिट वगैरह, उनको भी आप लोग यूज कर सकते हो, राइट। लेकिन अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हो तो हम लोग चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और आईडीई को डाउनलोड कर लेते हैं। तो मुझे सिंपली यहां पर टाइप करना पड़ेगा विजुअल स्टूडियो code, right. And जैसे ही हम लोग एंटर कर लेंगे तो आप लोग यहाँ पर आओगे, यहाँ पर आप लोगों को code dot visual studio dot com जो कि पहली ही लिंक है, तो आप लोगों को वहां पर जाना है अंदर। तो यहाँ पर जैसा आप लोग देख पा रहे हो कि मुझे डाउनलोड फॉर विंडोज का ऑप्शन आ रहा है, राइट, क्योंकि मैं अभी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पर हूं। और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा मेरा जो डाउनलोड है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब देख सकते हो आप लोग कि visual studio code download होना स्टार्ट हो चुका है। हम थोड़ा सा रुकते हैं और फिर हम लोग visual studio code को अपनी सिस्टम में इंस्टॉल कर लेंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमारा visual studio code जो है वो डाउनलोड हो चुका है। अब टाइम है इसे इंस्टॉल करने का अपनी सिस्टम में। तो इंस्टॉल करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा, ओपन करना पड़ेगा। नहीं तो आप लोग क्या कर सकते हो, अपने जहां भी डाउनलोड करते हो ना आप, मतलब जहां भी ब्राउजर से डाउनलोड करते हो चीजें, वही आपका जो सेटअप है डाउनलोड हो गया होगा, वहां जाकर के आप लोग उसे रन कर सकते हो। मैंने यही से कर दिया, राइट। अब मैं यहाँ पर रन को क्लिक कर दूंगा एंड then यहाँ पे मुझे ये एग्रीमेंट शो कर रहा है। आप लोग चाहो तो ये एग्रीमेंट पूरा का पूरा पढ़ सकते हो, बट जैसा कि मैंने आपको बताया कि visual studio code एक ओपन सोर्स और फ्री टू यूज आईडीई है। इसका मतलब है कि हम आप लोग इसे यूज कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर मैं सिंपली एक्सेप्ट कर लूंगा एग्रीमेंट, आप लोग चाहो तो पढ़ सकते हो, राइट। एंड uh, मैं सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट कर लूंगा। यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि लोकेशन क्या होनी चाहिए, what should be the destination for the installation, right. मतलब फोल्डर कहाँ पे बनाऊं मैं बेसिकली, राइट। तो ये ऐसे ही रहने दे, राइट। यहाँ पर ये मेरे केस में सी ड्राइव में हो रहा है, आप लोग चाहो तो चेंज कर सकते हो, यहाँ पे जाकर के चेंज करना पड़ेगा आप लोगों को, लेकिन मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ तो बेसिकली मैं नेक्स्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, राइट। तो हम लोग इसे भी नेक्स्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें कुछ एडिशनल टास्क पूछे जा रहे हैं, जैसे कि डेस्कटॉप पर आइकॉन बनाऊं क्या, पाथ पे ऐड कर दूं क्या, open with code option open कर दूं क्या। तो हम लोग क्या करेंगे, इन सारे चेक बॉक्सेस को चेक कर देंगे, राइट। सिंपल सी बात है, इन सारे चेक बॉक्सेस को चेक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे। आप भी कर दो, राइट, कर दो, जल्दी से कर दो। एंड फिर नेक्स्ट करेंगे हम लोग। यहाँ पे आपको समरी मिल रही है कि भाई ये ये होने वाला है, ठीक है। तो हम लोग ठीक है बोल देते हैं और इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगता है, ज्यादा टाइम नहीं लगता है, हो जाता है इंस्टॉल। इंस्टॉल होने का वेट करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो visual studio code जो है वो सेटअप हमारा पूरा हो चुका है, राइट। और यहाँ पर ये बोल रहा है कि visual studio code को लॉन्च कर दूं क्या, तो ठीक है लॉन्च कर देते हैं। तो जैसा ही मैं फिनिश दबाऊंगा मेरा visual studio code जो है वो ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं अपने visual studio code में एंड ये कुछ ऐसा इंटरफेस है जो कि काफी अच्छा है। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, एक छोटा सा टूर कर लेते हैं हमारी visual studio code का, और ताकि हम लोग रेडी हो जाए, राइट। तो यहाँ पर अगर आप लोग आओगे फाइल में, तो फाइल में आप लोगों को पता चलेगा कि आप लोग नई फाइल बना सकते हो, ऐसी ही एक नई विंडो खोल सकते हो।
एग्जिस्टिंग फाइल्स को ओपन कर सकते हो, एग्जिस्टिंग फोल्डर को यहाँ पर ओपन कर सकते हो। हम लोग ये आगे करने वाले हैं, ओके। तो आप लोग यहाँ पर काफी सारी चीजें कर सकते हो, सेव, सेव एज वगैरह ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। एंड आप लोग अगर आते हो एडिट में तो आप लोग undo, redo, cut, copy, paste वगैरह जैसी चीजें कर सकते हो, राइट। एंड देन आपको आगे बहुत सारी फैसिलिटीज यहाँ पर मिल रही है। आपको यहाँ पर मिल रहा है टर्मिनल आपके आईडीई के अंदर, राइट। आप लोग ऐसे बाहर से भी ओपन कर सकते हो, बाहर से भी चीजें कर सकते हो, बट ये आईडीई के अंदर आपको टर्मिनल भी मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है, राइट। तो ये टर्मिनल बेसिकली अलग programminglanguages को भी लगता है, राइट। जैसे Python, C, C plus plus, Java आप लोग जब सीखोगे या सीख चुके होंगे तो आप लोगों को पता होगा, राइट। तो यहाँ पर हम लोग और भी कुछ चीजें देख लेते हैं। जैसे अगर आप लोग यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर ये एक्सप्लोरर है, फाइल एक्सप्लोरर, या आप बोल दो यहाँ पे हम लोग अपने फाइल्स को, फोल्डर्स को मैनेज कर सकते हैं, राइट। यहाँ पर हमने अभी तक कोई फोल्डर ओपन नहीं किया है, इसलिए हम लोग यहाँ पर कुछ देख नहीं पा रहे हैं, बट कमिंग सून फोल्डर हम लोग ओपन करने वाले हैं, राइट। फोल्डर क्रिएट करना है मुझे जाकर के डेस्कटॉप पे, तो मैं काम करता हूँ पहले डेस्कटॉप पे जाकर के फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। एंड हाँ, आप लोग जैसा कि देख सकते हो visual studio code का जो है डेस्कटॉप शॉर्टकट भी यहाँ पर बन चुका है, राइट। तो ये भी काफी अमेजिंग सी चीज है, ये देखो यहाँ पे, राइट। तो हम लोग अब क्या करेंगे, एक फोल्डर बना लेंगे। फोल्डर मैं इसीलिए बना रहा हूं ताकि अपने सारे जो प्रोग्राम्स हैं वो ऑर्गेनाइज्ड वे में रख सकूं, राइट। तो यहाँ पर मैं फोल्डर को नाम दे दूंगा जीपी वेबसाइट एंड ये फोल्डर को यहाँ पे रख दूंगा, राइट। एंड वापस आऊंगा अपने आईडीई में। तो हम लोग आ चुके हैं अपने आईडीई में एंड यहाँ पर आकर के हम लोग एक और चीज करने वाले हैं जो कि है एक न्यू फाइल बनाना, राइट। या फिर हम लोग क्या करेंगे, फाइल नहीं बनाएंगे, जो फोल्डर बनाया ना उसमें हम लोग चले जाएंगे अभी, राइट। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो ओपन फोल्डर है, तो मैं इस पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पर डेस्कटॉप पे अगर मैं आता हूं तो मैं यहाँ पे देख सकता हूं कि जीपी वेबसाइट नाम का एक फोल्डर मेरे पास है, राइट। तो मैं ये फोल्डर को सिलेक्ट कर लूंगा एंड इसी में हम लोग visual studio code को ओपन कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे जीपी वेबसाइट में visual studio code जो है हमारा खुल चुका है। तो यहाँ पर मैं एक फाइल बना लूंगा index.html। लेकिन हाँ, यहाँ पर एक और चीज आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे एक्सटेंशन से रिलेटेड वो चीज है, राइट। अब यहाँ पे क्या है, मैं आपको एक एक्सटेंशन के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि हमारी बहुत ज्यादा मदद करेगा। अब देखो, हम लोग तो कोडिंग किसी में भी कर सकते थे, राइट। मैंने आपको बोला कि आप लोग टेक्स्ट एडिटर में भी आपके कोड्स लिख सकते हो। तो हम लोग आईडीई यूज कर रहे हैं, राइट। आईडीई का पूरा लाभ उठाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे एक्सटेंशंस को कुछ, राइट, जो कि हमारी मदद करेंगे हमारे इस कोर्स में, राइट। तो हम लोग जो एक्सटेंशन डाउनलोड करने वाले हैं वो है प्रिटियर, राइट। प्रिटियर आप लोग यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो, प्रिटियर, राइट, आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये जो प्रिटियर है, कोड फॉर्मेटर है ये बेसिकली, ये आप लोगों को HTML में, सीएसएस में, जावास्क्रिप्ट में, तीनों में काम में आ जाएगा, राइट। तो ये डाउनलोड करना, डिलीट मत करना, ठीक है, मतलब इंस्टॉल कर लेना, बाद में ये आपको काम में आएगा, सीएसएस में भी काम में आएगा, जावास्क्रिप्ट में भी काम में आएगा, राइट। तो ये सारी चीजें होती है। तो ये आप लोग अभी डाउनलोड कर लो, इंस्टॉल कर लो, राइट। मैं भी इंस्टॉल कर लेता हूँ एंड ये हो चुका है इंस्टॉल, राइट। बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाता है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें होती है, राइट। आप लोग चाहो तो पढ़ भी सकते हो, देखो यहाँ पर This is an opinionated code formatter और यहाँ पे आपको दिया गया कि जावास्क्रिप्ट के लिए, सीएसएस के लिए, HTML के लिए, जो कि हम लोग देख रहे हैं, राइट। और भी बहुत सारी चीजें यहाँ पर लिख के दी गई है आप लोगों को, राइट। तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो ये, राइट। तो हम लोग इसे बंद कर देंगे एंड इसे भी बंद कर देंगे। यहाँ पर आओगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि हम लोग जीपी वेबसाइट नाम के फोल्डर के अंदर है, राइट। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर एक न्यू फाइल बना लूंगा जिसे मैं नाम दूंगा इंडेक्स डॉट HTML। अब यहाँ पे ध्यान देना कि डॉट HTML जो होता है it is the extension of every HTML file, right. Dot HTML या डॉट एच टी एम भी आप लोग सेव कर सकते हैं, बट uh, हम लोग यहाँ पर डॉट HTML दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चीज ऐसी है कि आप लोग यूं मान सकते हो कि ये उस फाइल का सरनेम है, राइट। जैसे आपका कोई सरनेम होगा जिससे आप लोग आइडेंटिफाई होते हो, तो यहाँ पर ये जिस भी फाइल का सरनेम HTML है वो एक HTML file है, ऐसा आप लोग मान के चल सकते हो। इसे एक्सटेंशन कहते हैं, राइट, डॉट HTML। तो हर एक HTML file का एक्सटेंशन हम लोग डॉट HTML रखेंगे, ठीक है। तो ये फाइल बन चुकी है एंड अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बस एक बेसिक ढांचा मैं यहाँ पर लेके आऊंगा, ठीक है, बस आप लोगों को समझाने के लिए। तो यहाँ पर अगर मैं एक्सक्लेमेशन मार्क अगर यहाँ पे लेके आता हूँ, टाइप करता हूँ, तो मुझे यहाँ पर पूरा का पूरा कोड मिल जाता है बेसिक HTML का, जो कि हमें हर प्रोग्राम में लगता है। हम लोग आगे इसके बारे में बात करने वाले हैं, don't worry about that, right. तो ये पूरा कोड क्या है, इतना बड़ा ये क्या आ गया बिल्कुल दो सेकंड के अंदर अंदर, तो आप लोग उसके बारे में चिंता मत करो कि यार यहाँ पे तो अभी तक सब कुछ खाली था, पूरी बंजर जमीन पड़ी हुई थी और एकदम से ऐसे नीला हरा पीला कैसे आ गया, राइट। डोंट वरी, मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा ये सारी चीजें, राइट। हम लोग इसमें की एक एक एलिमेंट को समझ करके लेंगे एंड uh, अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग। हमने वेरीफाई तो कर लिया है कि ये आईडीई जो है काम कर रही है अच्छे से हमारी सिस्टम में, और आशा करता हूँ कि आप लोगों की भी आईडीई काम कर रही होगी, जो भी आपने डाउनलोड की होगी, ये डाउनलोड की होगी तो बहुत ही अच्छा है, हम लोग स्मूथली कोर्स में आगे बढ़ पाएंगे, राइट। मतलब मैंने भी सेम, आपने भी सेम, तो सेम टू सेम हो जाएगा, राइट। तो हम लोगों ने यहाँ पर आईडीई भी इंस्टॉल कर ली है और साथ ही साथ में एक्सटेंशन भी इंस्टॉल कर लिया है, जिसका हमें बहुत काम पड़ने वाला है, राइट। तो हम लोग अभी आगे बढ़ते हैं। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को समझ में आई होगी जो सारी चीजें हमने की है। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आई है तो फिर से आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हो एंड सारी स्टेप्स को खुद ट्राई कर सकते हो अगर कोई गड़बड़ी हुई होगी तो। हम लोग फिलहाल आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट कंसेप्ट्स को एक्सप्लोर करते हैं।